नमस्कार दोस्तों, Niku Choudhary vlogs में या कहें Niku family vlogs में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं बात करने जा रही हूँ यहाँ पे Sapna चौधरी के बारे में। आपको पता होगा अगर आप पहले से वीडियो फॉलो कर रहे हैं या फिर नहीं भी फॉलो कर रहे हैं, अभी अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो मैं बता दूं कि स्टार्टिंग से ही मैं Sapna को सपोर्ट करती हुई आ रही हूं, क्योंकि उनके साथ जो हुआ उसके बाद में ना उनके लिए दिल में एक अलग ही जगह है और अगर उनको कोई कुछ बोलता है तो मुझे सच में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। इसके साथ में बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जो कि देखिए किस्मत ने जो उनके साथ में किया, उनके साथ जो हुआ वो चीज़ अलग है, लेकिन उसके बाद भी सोशल मीडिया के ज़रिए उनको कितना ज़्यादा टॉर्चर किया जा रहा है उसके बारे में हम बात करेंगे। इतना ही नहीं, अब ये जो आग है ना वो उनकी सांस तक जा पहुंची है। आग का मतलब ये है कि पहले इन सब चीज़ों के टॉर्चर से सिर्फ Sapna परेशान रहती थी, क्योंकि शायद उनकी फैमिली वाले इग्नोर करते थे, वो नहीं देखते थे। लेकिन अब देखिए उनको टाइम पास के लिए कुछ तो करना है और सभी आज के टाइम में सबके पास मोबाइल होता है, सब सोशल मीडिया पर इन्वॉल्व रहते हैं। खासकर जब उनकी फैमिली में दो दो तीन तीन यूट्यूब चैनल हैं, वो उनको चला रहे हैं, तो नॉर्मल सी बात है कि भाई वो सोशल मीडिया पर इन्वॉल्व भी होंगे, वीडियोस भी देखेंगे, Sapna की भी वीडियोस देखेंगे। और जब Sapna की वीडियोस चलेंगी वहाँ पर तो रिकमेंडेशन में वो वीडियोस भी आएंगी जो Sapna के लिए बनी हुई हैं। अब उसमें अच्छी और बुरी दोनों तरीके की चीज़ें आ रही है। अच्छी चीज़ों से तो ये होता है कि भाई सपोर्ट मिलता है। जहां एक तरफ जो Sapna और उनकी मदर इन लॉ की अभी जो थोड़ी बहुत बात हुई थी, कंट्रोवर्सी हम उसको नहीं कहेंगे, जो भी बातें हुई थी वो उनका फैमिली मैटर था, वहाँ पर Sapna ने कुछ भी खुलकर नहीं बोला था। लेकिन कुछ लोगों ने जो Sapna को सपोर्ट करते हैं उन्होंने हेट फैलाना शुरू कर दिया था उनकी सांस के लिए। तब भी मैंने यही कहा था कि भाई देखो जो हुआ है उनकी फैमिली में हुआ है, उन्होंने सब वो उस चीज़ से गुजर रहे हैं, तो किसी एक को सपोर्ट करने के लिए आप दूसरे को हेट ना दे। उनकी मदर इन लॉ की कोई गलती नहीं है। देखिए कभी-कभी ऐसा होता है कि इंसान का जो दिमाग होता है ना वो बदलने लगता है, मतलब कि उसको ज़्यादा गुस्सा आने लगता है या फिर कुछ चीज़ें होती है, क्योंकि वो टेंशन में रहता है और टेंशन में रहता है तो इंसान की जो एक्टिविटी होती है, एक्टिविटी के ज़रिए वो अपने गुस्से को या प्यार को निकालता है। तो नॉर्मल सी बात है कि कुछ गुस्सा आना जायज़ है, तो हो सकता है कि कुछ गुस्सा नाराज़गी हो, बट वो चीज़ें सही हो जाएंगी। और ये साफ दिखता है कि वो Sapna को और उनके बच्चों को बहुत प्यार करती है और उनके लिए वही अब उनके बच्चे हैं, मतलब कि Rajveer ji और सूरज जी है, वही अब उनके बच्चे हैं, Sapna और उनकी दोनों बेटियां। वो लोग बहुत प्यार करते हैं। तो इन चीज़ों में हमें या फिर किसी को बोलने का कोई हक नहीं था, इसलिए मैं वहाँ पर ज़्यादा नहीं बोली। मैं हमेशा यही बोलती रही कि हाँ मैं Sapna को सपोर्ट करती हूँ, बट इसका मतलब ये नहीं है कि मैं उनकी मदर इन लॉ के या उनकी फैमिली के खिलाफ कुछ बोलूँ। वहाँ पर भी सपोर्ट करना बनता है उनकी मदर इन लॉ को, क्योंकि भाई वो उनकी फैमिली है। अब बात करते हैं यहाँ पर कि गंदगी कहाँ हो रही है। देखिए अब जो लिमिट हो रही है ना वो क्रॉस होती जा रही है। इंसान चुप है, चुप है, चुप है। Sapna के सपोर्ट में हम लोग आए जब उनको बहुत ज़्यादा टॉर्चर किया जा रहा था। फिर उसके बाद में चीज़ें नॉर्मल शुरू हुई होना, लेकिन कुछ लोग अभी भी नहीं थम रहे हैं, कुछ लोग अभी भी नहीं रुक रहे हैं। इतनी बेशर्मी हो गई है कि Sapna के नाम के ही वो लोग चैनल चला रहे हैं, Sapna के नाम से ही व्यूज़ ले रहे हैं और Sapna को ही बदनाम कर रहे हैं। अब इनकी जो Sapna की जो वीडियो आई है उसे देखने के बाद में आपको इतना ज़्यादा बुरा फील होगा ना, आप उस वीडियो को प्लीज़ ज़रूर जाके चेकआउट कीजिएगा। उन, उन्होंने वीडियो में शुरू में ही उनकी जो सास है, मदर इन लॉ है, प्लस Sapna बहुत ज़्यादा परेशान दिख रही है क्योंकि किसी ने वीडियो बनाई है। अब ये वीडियो पहली बार इस तरीके की वीडियो नहीं बनी, ऐसी यूट्यूब पर कई वीडियो बनी हुई है। और मैं बता दूं आपको कि इन लोगों के एक नहीं कई कई चैनल होते हैं जिसपे ये सेम वीडियो डालते हैं, सेम तरीके की चीज़ें डालते हैं। यानी कि एक इंसान को टॉर्चर करने के लिए किस लिमिट तक जा सकता है। देखिए, एक तो होता है कि आप वीडियो बना रहे हैं बट किसी को गलत नहीं बोल रहे हैं, लेकिन आप किसी की इज्जत को तार तार कर रहे हैं, गलत बोल रहे हैं और इतना ज़्यादा गलत बोल रहे हैं कि इसको बहुत मतलब वो इंसान पहले ही बहुत कुछ झेल रहा है और आप इतना ज़्यादा उसमें भी गलत बोले जा रहे हैं, बोले जा रहे हैं। कहीं कुछ, अरे वो तो शादी करने जा रही है, तीसरी शादी करने जा रही है, Sapna ने छोड़ा घर, Sapna को घर से निकाल दिया, Sapna के साथ ये कर दिया, Sapna के साथ वो कर दिया, शादी की फ़ोटो पता ही नहीं कहाँ कहाँ उसको जोड़ा जा रहा है, क्या क्या हो रहा है। इतना कुछ ये लिमिट क्रॉस नहीं हुई कि अब नई चीज़ आ गई, अब नई चीज़ आ गई कि Rajveer ji जिंदा है। अच्छा, Rajveer ji जिंदा है, आपने देखे हैं तो प्लीज़ उनको सामने लाइए, क्योंकि वो परेशान है परिवार इतना इतना ज़्यादा वो दुखी है। तो अगर वो जिंदा है तो इस परिवार के सामने ले आइए ना, क्या पता इनको ना पता हो आप ज़्यादा परिवार वाले हो, है ना, या फिर आप ज़्यादा ऐसी जगहों पर घूमते हो जहाँ पर आप किसी मरे हुए इंसान को देख लेते होंगे। तो आप प्लीज़ इस चीज़ का प्रूफ दीजिए, उनको सामने लाइए। प्रूफ की ज़रूरत नहीं है, आप सीधा सामने लाइए ना, क्योंकि वो परेशान हो चुके हैं ऑलरेडी, बहुत ज़्यादा झेल चुके हैं। अब उनका जो परिवार वाला है जिसकी वजह से वो इतना ज़्यादा टेंशन में है अपने परिवार को खोने के बाद में, तो आप प्लीज़ अगर आपको पता है, आपने देखा है तो आप सामने लाइए ना। नहीं, सामने नहीं लाना है, विद प्रूफ कुछ नहीं बोलना है, बस उठाया मुंह और बोल देना है। इतना गंदगी, इतनी गंदगी करोगे तुम, इतना गंदा बोलोगे कि ये परिवार व्यूज़ के लिए कर रहा है। रियली इन लोगों को व्यूज़ के अकाल पड़ रहे थे? आपको नहीं पता कि इनके चैनल पहले से ही बहुत ज़्यादा अच्छे चल रहे हैं और the rott channel का अब उन्होंने कॉन्टेंट तक उनको चेंज करना पड़ा। व्यूज़ के लिए ये लोग ये चीज़ करेंगे? आपके घर में यही सिखाया जाता है कि व्यूज़ के लिए कुछ भी करो, यही चीज़ें होती होंगी, है ना। यानी कि आप जिस तरह व्यूज़ के लिए कुछ भी बोल रही हो तो आप जैसे अपने आप खुद हो ना, आपकी मेंटलिटी खुद है, वैसे ही आप दूसरों को सोचते हो। ये आपकी गंदी सोच का नतीजा है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। लेकिन आपकी गंदी सोच का नतीजा आपको व्यू ना मिलके ना, जो ये टेंशन मिल रही है ना दूसरे परिवार को, मैं बता रही हूँ आपको कि एक परिवार जो ऑलरेडी इतना दुख में है, अगर उसको सामने ये चीज़ें बोलोगे ना तो भगवान की लाठी से डरो, ऐसी हरकतें ना करो जो शर्मिंदगी तुम्हें भी महसूस हो और तुम्हारे घर वालों को भी। जिस दिन पुलिस केस हुआ ना, पुलिस तुम्हारे घर जाएगी, तुम्हारे जब डंडे पड़ेंगे ना तो तुम्हारे घर वाले भी ये कहेंगे कि तू ऐसी हरकतें कर रही है, ये बोल रही है कि उनके परिवार का कोई आदमी चला गया, तू कह रही कि व्यूज़ के लिए। अरे व्यूज़ के लिए कोई किसी को बीमार कर सकता है, क्योंकि बीमारी जो है वो ठीक हो जाएगी। व्यूज़ के लिए झूठा हॉस्पिटल में दिखा सकता है, कुछ भी दिखा सकता है, लेकिन व्यूज़ के लिए मर ही जाएगा इंसान, मर ही जाएगा, पागलपंती है। मतलब कि इतने सारे लोग उनके, लाखों करोड़ों लोग उनको देख रहे हैं, लाखों करोड़ों लोग उनको जानते हैं, इतने यूट्यूबर्स उनको सपोर्ट कर रहे हैं, वो ये नाटक करेंगे? मरने का कोई नाटक करता है? यही चलता है क्या आपके यहाँ पे? या आपके यहाँ ये चीज़ें देखी गई है कि मर के कोई जिंदा हो गया? इतनी घटिया सोच। उस लड़की को कोई शौक है इस तरीके से रहने का? उसकी माँ को कोई शौक है परेशान होने का? उसके बाप को कोई शौक है इस उम्र में धक्के खाने का, नौकरी करने का और परेशान होने का? हैं? उसकी बेटियों को किससे दूर रखने का उनसे शौक है? दिन रात रोने का उन्हें शौक है? पागलपंती कुछ भी बोलते हो, मतलब इतना ही बोलते कि वो जिंदा है। ये लोग नाटक कर रहे हैं, इनकी तो कुंडली में दोष था, इस वजह से उनको अलग किया गया है, उनको छुपाया गया है। अरे भाई इतना गंदा सोचोगे, इतना गंदा बोलोगे, मतलब एक बात बताओ, कुंडली में अगर दोष है, मुझे ये बताओ कि किसी इंसान के छुपने से वो दोष कैसे ठीक हो जाएगा? हैं? कैसे ठीक हो जाएगा किसी इंसान के छुपने से वो दोष? बताओ जरा। वो कुंडली है, कुंडली क्या होता है? तारों का, ठीक है, तारों का एक समीकरण होता है। किसी इंसान के द्वारा बताई गई कोई चीज़ नहीं होती है जिसको छुपा दिया तो वो ठीक हो जाएगा या कुछ हो जाएगा। यानी कि आप क्लियरली ये बोल रहे हो कि ये लोग तो भगवान को भी धोखा दे रहे हैं, भगवान को धोखा देने के लिए आदमी को छुपा दिया आपने। वाह भाई वाह, मतलब आपकी सोच पे दाद देनी पड़ेगी। तो ऐसी घटिया हरकतें ना करो, मत करो ये हरकतें। जिस दिन जिस दिन भगवान की लाठी पड़ेगी ना, और मैं ये कहती हूँ, रिक्वेस्ट करती हूँ, अगर आप रिएक्शन चैनल वाले हो ना तो ऐसे लोगों के खिलाफ आवाज़ उठाओ, ऐसे लोगों के खिलाफ बोलो, ये गंदगी मचा रहे हैं इन लोगों के खिलाफ बोलो। यहाँ ज़रूरत है Sapna को सपोर्ट की, उन चीज़ों के लिए बोलो। तो चलिए हम करते हैं वीडियो को एंड, मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। और अगेन मैं कह रही हूँ, इस तरीके की गंदगी करना बंद कर दो, चैनल तो उड़ेगा ही उड़ेगा, इज्जत भी उड़ जाएगी। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.